कि अच्छिता कि कमेंटरी बॉक्स पर आजो आज का यह पहला मैज खेला जाएगा ट्विश्चा ट्विश्चा जूल वारियर्स बनाम HR लाइन्स आज के अंपायर योगिस और ओमकार मैच कुछी छड़ों में प्रारंब होगा यह पहला मैच है आज के दिन में पांच मैच खेले जाने है इसी बीच मैच की सुरुवात होती हुई तॉस जीत कर पहले फिंडिंग करता हुआ ट्विश्चा वारियर्स पहली गेद अच्छी विली आमपायर महोदे दोनों ही कैप्टन से अन्रोध है कि एक एक अत्रित खिलाडी कृपया भेज़ दे गेद को खेल कर एक रन एक एक अत्रित खिलाडी कृपया भेज़ दीजे कमेंटरी बॉक्स पर दोनों ही टीमों से अन्रोध है क्योंकि यहां स्कोर बोर्ड पर नाम बताना आसान होगा जिससे की कमेंटरी अच्छे से और यहां पर स्कोर बोर्ड भी चलता रहे है ठीक है ठैंक यू अगली गेद गेद घूमी पंच किया रन लेने के आगे ठीकल चुके है वापस वहाँ पर लोटे स्कोर है एक रन गेद को खेल दिया है पहला सिक्सर शुरुआत हो चुकी है सिक्सर की भुरोशन बॉलिंग करेंगे कैप्टन को गेद को ऑन साइड में खेल कर रन लेना चाहते है ठोट किया लेकिन तब तक आसानी से पहुँच चुके थे स्कोर है आठन बैटिंग भी कौन है अभी अविनास और गेद घूमी क्लीन बोल्ड हमारी आईटी टीम जो हर विकट और सिक्सर पर आपको एक सूरज और सूरज की टीम अब आए है निखिल संकर मौलिक आए है स्ट्राइक पे है एक रन और नौ रन गेद को खिला कार्पेट के सारे सीधा अच्छी फिल्डिंग एक रन ये दूसरा ओभर प्रगत पे है संकर अगली गेदार ये बहत्रीन इसे बोलते हैं नाक के सीध में सीधा मारना स्टेट ड्राइब कोई भी आप्सन नहीं किसी भी खिलाड़ी के पास फिर वही सौट थी लेकिन फालो थू में निखेल तैयार स्कोर है चौदा रन और बहुत ही बहत्रीन फिल्डिंग बहुत ही बहत्रीन फिल्डिंग कम से कम एक पाच रन बचाएं है यही स्कोर पंदरा रन मात्रीक रन आये अगली गेद खिला चाते थे निखेल ने फालो थू में खुद फिल्ड किया ओवर की समाप्ती दो ओवर की समाप्ती पर स्कोर है पंदरा रन एक विकेट अब आये हैं निरो अमपायर का इसारा नो बॉल कैप्टन ने सोचा इस पे कुछ तो बल्ला चलाना था कम से कम कुछ रन और मिलते फुल्टास गेट थी गेट को सीधा स्टेट ड्राइब किया है लॉंग ओन पर मौजूद खिलारी ने गेट को फिल्ड किया सिर्फ एक रन स्कोर सत्रा रन गेट पॉइंट के तरफ जब तक गेट को फिल्ड करते आसानी के साथ एक रन स्कोर हो गया है अठरा रन इसी बीच निरो और सीधा सिक्सा 25 रन 25 गेट को छोड़ा अमपायर ओमकार का इसारा वाइट बहुत एच्छी गेट थी पैर उपर केट की गेट घूमी लेकिन खिलारी ने तब तक एक रन खिल कर ले लिया स्कोर है 27 आइस बोल्ड जैसा मैंने बोला कि उनकी जो कोशिस थी निरो की कि जेट पैरों पे करें फिल लेकिले जाएंगे और क्लीन बोल्ड होकर वापस जा चुके हैं अगली उभर की पहली गेट अच्छे फिल्डिक निरो के द्वारा एक रन अब आए हैं यागनिक बहुत अच्छा साट सिक्सर चौतिस रन और अगें सिक्सर पुलल नेंद गेट थी खेला खिलारी मौजूद भाविन यागनिक को अमपार का इसारा देखना होगा सिक्सर पुलल लेंद देथी कैच हो सकता है आए निरों ने कैच कर लिया तो अपना यागनिक ने अपना तो काम भरपूर निभाया 47 जिस चीज की जरूरत थी यागनिक बखूबी निभा कर चले गए हैं एक बल्ले बास से आप और क्या पेच्छित कर सकते हैं कि चार बॉल खेले और 20-22 रन बना दे आप कोन आया है मयूर आये हैं बॉलिंग मार्क पर हैं सिराज विराज विराज अगली गेट गेट गई है बहुत अची फिल्डिंग और अभी मौका है और वहां पर एक अपील थी लेकिन भागी ने पूरा साथ दिया है लक इसी को बोलते हैं अमपार का इसारा वाइट एक और रन विराज विराज बॉलिंग मार्क पर हैं सीधा खिला है और ये चार रन इसी के साथ पच्चास रन पूरे हो चुके हैं उसकोर जा पहुंचा है 53 तीर पर रन पांचे ओवर की गेदबाजी जारी है तीन बिकेट गिरे हुए हैं अभी तक गेद को खेला ओफ साइट पर एक रन टॉस जीत कर पहले गेदबाजी का नेड़ा लिया है ट्विशा वारियर्स ने ब्लॉक होल बहुत आगे निकला हैं नान स्टाइकर बल्ले बाजनी कुछ भी वहां पर अपना रन लेने का दिखाया और रन आउट होकर वापस जा चुके हैं स्कोर है 54 लॉस आफ फोर विकट फिफ्थ ओवरीज प्रोग्रेस टूडी सिकन्ड और वहां पर फालो थू मैं यह लगाता दूसरा विकट दिख्टो की संख्या जा पहुंची है पांच ओहर की सवापती अमपायर अमपायर एक गेत बाकी एक गेत बाकी है यह लास्ट बॉल है पांच विकट गिर चुके है 54 पर 54 बहुती वहां पर प्रयास अच्छा था लेकिन कैच हातों में न समापाई जीवनदान पांच ओबर की समापती 55 क्या संजोग है हम आपको बता दे ऐसा संजोग बहुत कम मिलता है 55 रन पांच ओबर पांच विकट पांच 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 क्या संजोग है तो इसी वीच वीराज और ये सिक्सर तो इस संजोग में 61 एक्सेटन फुल टास्ट ये ओन साइट में के लार रन लेना चाते हैं अब यहां पर कोशी से ओवर्थ्रो का फाइदा उठाने के लिए अमपायर का इस सारा योगेस का देखना होगा कुछ देर कुछ देर अपनी में और ये आउट आउट करार दिये के दूसरा रन ने जा रहे थे तो ये अंतिम भिकट विराकी अगली गेद खेला है वहाँ पर लेकिन नीरो जी ने अपना हंडिट परसेंट दिया है बॉलिंग फिल्डिंग कैच तो यहां पर च्छाए हुए हैं नीरो जी विराकी अगली गेद और बहुत करारा सौड था स्कोर अभी भी रुका हुआ संकर 63 कारपेट के सहारे बहुती और यहां पर चार रन एक मांग थी अपील कर सकते हैं लेकिन अंपायर ने सीरे से नकारा है अंपायर ने खारिज किया है फिल्डिंग एक दबाव था अंपायर के उपर लेकिन दोनों ही अंपायर हमारे ओमकार और योगेस बहुती बहतरी इन अंपायर है इसे बीजिगेत को ऑन साइट में खेला दूसरा लन चाहिए और यह दूसरा रन भी पूरा कर लिया है तीसरा रन लेना चाहते हैं और यह तीसरा रन भी पूरा कर लिया ये अजीबो गरीब रन था जिसे कहते हैं कि गरीबी में आटा गिला जहाँ पर एक रन था वहाँ पर दो रन और दो रन को तीन रन में कनवर्ट किया तो यहाँ पर कुड रनिंग बिट्विन दा विकेट स्कोर 70 रन 71 रन चाहिए 6 ओहरों में 71 रन तो एक सम्मान जनक स्कोर पाच चुकी है लाइन्स की टीम ने एचा लाइन्स की काहँ है जा हाँ यहाँ लाईन घऴ 치काश है हम अपने उस स्कोर से पूछना चाहेंगे अच्छ है और जिंक किस परकार हाइस्ट रन किस ने बनाया अठर रन यागनिक तीन चक्के चार गेद उन्हों ने खेला तीन गेद पर तीन चक्के और चौथी गेद पर आउट होकर वापस गए थे तो यह जो उनका योगदान था वो काफी कुछ निर्भर यह 71 रन में है कापी अच्छा महत्वपूर इसके बाद मैच खेला जाएगा जीना अन्मोल डाइम इंडियन्स वर्सेज बीडीवी स्टार वारियस इसके बाद जो तुरंद मैच खेला जाएगा दोनों ही कैप्टेंस और रोध है कि टॉस के लिए तयार रहें जैसे ही मैच समाप्त होग आप बॉक्स में आ जाएगा अन्मोल इंडियन्स वर्सेज बीडीवी स्टार जलक जी और अमीत दोनों लोग ही तयार रहें इसके बाद तॉस के लिए कि बैटिंग करने के लिए आये हैं ओपनर बैट्स में निरव और भाविन निरव है स्टाइक पे भाविन नान स्टाइक पे अब गेत कुछ सम्मान दिया वहाँ पर हंसी लाएं पहला हुआ लेकर और यहां पर नो बॉल एक रन दोड कर दो रन दूसरा नल के लेना चाहते हाँ ना हाँ ना क्या होगा देखने वाली बात है और यह दो रन यह गजब का छड़ था हाना में हाना में दूसरा रन चुरा ही लिया तीन रन धन्यवाद अमपार महोदे एक रन नो बॉल दो रन दोड़कर तोटल तीन रन हंसिल की अगली गेत और पूरा फैदा उठाया है टोटल साथ रन मिले हैं स्कोर जा पहुचा उचाल मारता हुआ हमारे स्कोरर और यह बॉक्स आउट दस रन संकर दस रन दस रन एक अब आहे हैं रोसन हंसिल ने नो बॉल तो फेके लेकिन बिकेट भी लेके गए फूल लल्चाया था वहां पर खिलाडी को बैक अप कोई नहीं कर रहा है दूसरा लगना चाहते हैं लेकिन वहीं कि अंडर्स्टेंडिंग रखनी होगी क्योंकि यह बारह गज का जो यह पिछ है मुस्किल कभी कभी कर देता है रहां लेने में क्या गेत गिरी है घूमी है कुछ भी नहीं कर पाए बल्लेवाज हंसिल के अगली गेत स्लोवन के थी कैच हो सकता है शिक्स सब्सक्राइब सब्सक्राइब पहले ओभर के बाई जारी अभी भी एक गेत सेस है तो एक जो शुरुवात मिलनी थी ओ टिशा वैरियर्यस को मिल चुकी है ओभर की समाप्ती एक ओभर की समाप्ती पर सत्रा रन एक बिकेट शुरुवात मिल चुकी है तुशा वैरियर्यस को एच आर लाइन्स कोशिस करेगी एक दो बिकेट निकालने के लिए पहला उभले के आए हैं मैयोर टीम का दूसरा ओभर सामने होंगे रोशन गेदगीरी सीधी रही कुछ भी नहीं कर पाएं तो एक डॉट बाल फुल्टास गेद खिलाडी हैं वहाँ पे हर सील थ्रो था बीच में आया है लेकिन एक रन इस एक रन की मज़स्ट को जा पहुचा अठरा रन अमपायर का इसारा देखना होगा डिट बॉल तैयार नहीं थे मैयोर की अगली गेद गेद को खेला है खेलते ही रन लेना चाहते हैं थ्रो था स्टेंपर नहीं लगा लेकिन वहाँ वहाविन और रोशन का गुड रनिंग बिट्विन दा विकेट एक रन चुरा ही लिया 71 रन का लच्छे है अब बीट हुए गेद पैर और बैट के 20 से निकलता हुआ फिकट कीपर भी बीट हुए तो अच्छी गेद बाजी का ना जारा मयोर के द्वारा आगे निकल कर मानना चाहते हैं इस बार तो काफी अब कितना महांगा पंड़ेगा सामने वाला आने वाला समय बताएगा लेकिस टैम से काफी बाहर वाइट स्कोर है 20 रन अभी तक अच्छी गेद गई है रोश्चन को गेद समझ में नहीं आ रही है सीधी गेद खेलना चाहते हैं सीधे बल्ले से लेकिस संपर्क नहीं हुआ दो वर किसमापती 20 रन मात्र 3 रन आईस ओफर में तो एक बहत्रीन ओफर मैयूर के द्वारा बॉक्स क्रिकेट लीग 2024 सिजन 3 का आज का ये दूसरा और ये सिक्सर भाविन भाविन लगा तारा और गेद उठी नहीं उच्छी नहीं इसमें बल्ले बाज क्या ही कर सकता है गेद ने कुछ भी उच्छाल नहीं लिया टिशा वारियर्स वर्सेज एचार लाइन्स टिशा ने पहले गेद बाजी करने का नेड़ा लिया था एचाल लाइन्स ने 71 रन का लच्छ दिया उसका पीछा करते हुए अभी तक 26 रन बना चुके हैं कैप्टन आये हैं बालिंग करने के लिए और वहाँ पर बहुत ही अच्छी फिल्डिंग बहुत ही अच्छी फिल्डिंग का नजारा दो रन तो मिला अच्छी फिल्डिंग सभी दर्सकों ने स्वागत किया है वहाँ पर मयूर का कैप्टन गेद को सीधा खेला है फॉलो तुरू में फिल्ड करना चाहते थे सिर्फ एक रन स्कोर है 29 रन 29 आपको बता दे फुल्टास गेद हरसिल का प्रयास अच्छा था अगली गेद गेद को खेला है वहाँ पर तब तक असाने से एक रन इस एक रन की मदस से स्कोर जा पहुचा है 31 तीन ओवर की समापती हमारे स्कोरन ने बताया का तीन ओवर में 40 रन 13 दसमलो समसम रन प्रती ओवर चाहिए बैटिंग में तो कमाल दिखाया था यागनिक ने अब बॉलिंग में आए हैं ओवर दे विकेट करेंगे लिफ्ट हैंड बैट्समैन के लिए फुल्टास गेट ऑन साइट पर रोसन अभी तक बल्ला इनका खामोस रहा है फुल्टास गेट और बहत्री कैच अएसे लगा कि उनके हाथ में चुम्बक था चुम्बक और गेट हाथों में जा समा वेठी अगली गेट बहुत ही बेत्रीन गेट बाजी अब जारी है यागनिक के द्वारा अंपायर का इसारा वाइट इस एक रन की मदस स्कोर पहुंचा 33 रन यहां पर तुशा वरियर्स को अंपायर ने कुछ वहां पर हिदायत दी गेट को खेला है और मयूर तयार है फूलल लेंद गेट थी खेलना चाहते थे पूरी तरसे गेट को उठा नहीं पाए और गेट जास तोची मयूर के हाथों में विकेट गिरा कुछ दवाओ में आएगी अब आए हैं विरार 33 रन चौथे उबर गित बाई जारी है नो बॉल अंपायर का इसारा एक रन दावड कर दो रन मिलेंगे यहां पर 35 चार विकेट चौथे ओवर गित बाई जारी है यागनिक ने पहला विकेट अपने नाम कर लिया है और यह दूसरा विकेट तो एक शुरुवात मिली थी एक शुरुवात मिली थी पहला ओवर सत्रा रंका गया था लेकिन उसके बाद जिस तरह वापसी किया है स्कोर है 35 तो मैं आप मैच के स्रेड़ी में यागनिक ने तो अपना जगह लगभग लगभग अभी तक पक्का किया है लेकिन अभी मैच बाकी है इसी अगली गेट पर पॉइंट पर दूसरा रहने चाहते हैं मना कर रहे हैं पर 36 पांच ओवर की चार ओवर की समाप्ति मोरू दूसरे मैच के धन्यवाद रचिता दूसरे मैच के दोनों ही कैपिन तयार रहें बहुत अच्छी गेट थी एक अपील है योगेस ने वहाँ पर नकारा हमारे अंपायर योगेस और ओमकार और इस बार आउट तो ये छठा विकेट ये लास्ट विकेट होगा कैप्टन आ रहे हैं लास्ट विकेट के रूप में दिब्यानसुजी दिब्यानसुजी आये हैं मैच अनिस्ताओं का खेल है ओभर गेट बाकी है लेकिन यहाँ पर शिक्सर चाहिए इस बार बीट हुए है एक दबाओं में आ गई टिशा वरियर्स और यह आल आउट हो गई है और यहाँ पर एचार लाइंस ने टॉच जीत लिया है एचार लाइंस ने मैच से जीत लिया है मैच से जीत लिया है एक तरफा मैच रहा दोनों ही कैप्टन अनमोल इंडियन्स और बीडीबी स्टार वारियस के कैप्टन दोनों ही कैप्टन संडरोध है कि बॉक्स में आ जाएं कि बॉक्सित कैप्टन